बीगर दिनों हुई लगातार बारिश लोगों के लिए एक मुसीबत से कम नहीं है उदम सिंगर के जस्वर और सितारगन शेत्र की नई बस्ती डिर्डरिया इलाके का जहां मौसम की पहली बारिश ही लोगों पर आफ़त बन का टूटी है इस पूरी बस्ती में बरसाथ का पानी भरा है लेकिन कोई भी अधिकारी या जन प्रदिन दीज सुद लेने को पहुंचे है ये जो तश्वीरा आप देख रहे हैं जस्वर के नई बस्ती डिर्डरिया की हैं जहां बस्ती के सभी मकान पानी की जद में हैं बाजार से किसी भी जरूरी सामान के लिए यहां के लोगों को दस बार सोचना पड़ता है मगर लोग करे तो करे क्या फिलाल अभी तो मौसम की पहली बारिश यहां का हाल भी हाल है घरों में पानी की सुने को तयार है बहीं अगर यहां के छेत्र के निबासियों की माने तो फिसली बार भी यहां छेत्रिय बिधायक और उफजिला दिकारी आये थे और तीन महीने में यहां के रास्तों के निर्माट के लिए आस्वासन देकर गए थे एक साल बीद गया लेकिन धरातल पर कुछ भी नहीं है और नहीं नगर पालिका की ओर से कोई ध्यान देने को तयार है चुनाप के दोरान नेता बूट मांगने आते हैं और विकास का जूटा अस्वासन देकर चले आते हैं 22 महिलाओं का कहना है कि पानी के कारण घर से निकलना मुश्किल है और आए देन यहां साप निकलते रहते हैं जिसके कारण बड़े बूड़ो बच्चों सभी का दर बना रहता है सापों के कारण किसी महिलाओ या बच्चे की तविद खराब हो तो उन्हें अस्वतार ले जाने के लिए भी दस्वाब सोचना पड़ता है उनकी मांग है कि जल्दी से जल्दी शेतर का विकास हो और यहां की सड़कों का निर्मार किया जाए सितारगन शेतर के मलपुरी, नकटपुरा, पिपलिया, ग्राम में बीती रात्री हुई तेज बरसाथ से किसानों के खेतों में पानी भर गया है किसानों ने बताये कि उन्होंने अपने खेतों में धान की पौध बोधी थी जो की खेत में बरसाती पानी भर जाने से खराब हो गई है जिससे तीन गाप के किसान फिरभावित हुई है ग्रामीडों का कहना है कि मिल के द्वारा गूल पर अतिक्रमण कर लेने से बढ़साती पानी नहीं निकल पाया और खेतों में भर गया ग्रामीडों की कई एकड़ भूमी में पानी भरने से काफी नुकसान हो गया है और ग्रामीड अक्रोसित हो गया है ग्रामिवड ने मौके की सूचनत जिलादीकारी मुकता मिश्रा को दी तो मौके पर तैसिलदार परमेश्री लाल ने पहुंचकर मामले का जायजा लिया जहां ग्रामिवड ने तैसिलदार को ग्यापन देकर मामले में जाज की कारवाई करने की मांग की वहीं यहां के रास्ते के लिए नगरपालिका द्वारा इंट और मलवा तो डलवाया गया है मगर पिछले दो महीनों से अभी तक कोई भी निर्मार कारे शुरू नहीं किया गया है कहीं न कहीं विभाग भी लापरवाही नजर आ रहा है अब देखना है किस बस्ती के लोगों की समस्याओं का समधान हल कव होगा मैं एक नागरिफ हूँ जस्पूर का रहने वाला मुहमद यासी मेरा नाम है और पिछले साल भी उससे पहले साल भी समझे हमने बड़ी परेशानी उठाई पर रावी विदायक साब पिछले सॉल हमने पुल बनाई पुल पर हमने विदायक साब को भी इस भी सुल और रहा मसला विदायक सारी बैते दिल को तसली दे के चलेगे विदाय साफ ने यह निसोचा, आने वाले वक्त में मेरी पीर जाए है, क्या करेगी? यह पूरे शेहर के विदायक है, क्या गाउं के दोड़ी है? विदाय साफ का यह भी हग बनता, शेहरवारों को देखने को, विदाय साफ बोले, बैश चेर्में साफ से बात करनी है, महिला बिमार होती है, महिला प्रेग्डेट है, उन्हें केसे लेके जाए पानी में, बच्चे बिमार होते हैं, केसे लेके जाए, साफ इतने होते हैं, पूरा खेत खलियाने चारों तरफ, भटों में पानी बढ़ जाता है, साफ घरों में घुज जाते हैं, कही साफ आए दिन, द कर सालाम में होते हैं का सव 2 नचाय नाज कि है यह विक ल। गया जार बिड़ा हूं वह बीद्वा हूं थी हाथ की बीमार हूं तकली इतनी हैं कि मैं तबा का कहा कर कि लांच करती हूं घच बीने हैं और क्या द्यान देंगे हमाइज लिए तो क्या चुनने औरो क्या ध्यान देंगा हं आजए आदमी कोंगों जो हम पर ही सारी इतिकते लिएया हिनं आ पर पानी वेदय confus हिआated अगरो डे किरुप आधी बढ़ने कु तयार है, कीडा काड़ा लिकल लिकल लिया है, साणपी लिकल लिकल लिया है, सकता बनन नहीं साड़क बनने ऊपर कोजोầnति जूए को तेकिर है, और विषलीओ हो घ्यूजोब शोडलगा नागलने km suddenly you walk it with you दोस्तों आगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें झाल, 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 झा